ओके जी सेनफ ख्लास, ओपने मैं स्वार्बॉक्स एंडिस आलसो इंशाला आज जो है हमारा फिर्स्ट रेक्टीट हो जागा तुक्या आज हम एक्सरसाइज वन की आज कुछ दे रिए जी रेक्टीट से गुर्वन operations on set operations on set exercise one exercise one exercise one जो है, इसी question number 12 है question number 12 जो है उस question number 12 जो है उस question number 12 पुसोद के में से पहले मैं आपको बतातू कि हमारे जो previous lecture था उसमें हमने डिस्किस किया था commutative property को, commutative law को आज हम discuss करेंगे वो है associative property, associative law associative law law कहले है हम इसको associative property कहले है को फार्टी जो कमutative property थी उसमें तरह हमारे पास दो हमारे पास numbers हो आप कहे सकते हैं दो हमारे पास ये हैं हम इसके प्लेस्मेंट कर दें जगा चेंज कर दें इसके यूनियन के एक सेट है और एक सेट है यूनियन में इसका इक सेट है इक सेट है। तो इसके places थी, तो मैंने इसकी जलाज को है, चेंज कर दी तो यह पास क्या आया, यह competitive property थी, जिसमें हम अगर places को चेंज कर देते हैं, तो लेकिशन सेम रहता है, जो इसकी places है, वो चेंज होजा दी है, तो हमारे जो answers पे हैं, कोई effect नहीं आता, वो एक बुस्ट्रे के एक लि property है, वो है associative property, इसमें हमारे पास 3 more than 2, जो है, 3 more than 2 set हमारे पास विजूद होने चाहिए, for example, मेरे पास 3 set को A, U, B, मेरे पास 3 set को A, B, and C, अगर मेरे पास 3 set है, मुझे इस set को यूज करते में एक associative property बनाई है, मैं क्या करूँ है, A, Union, B, Union, C, मैंने एक property है, इसकी left-hand side है, ये बनाई, A, Union, B, Union, C, मैंने गूपिंग कर दी, A, U, A, B की और C को मैंने separate कर दिया, और अगर मैं जैसे की right-equal है, A, Union, B, Union, C, अगर मैं इसकी grouping change कर दी हूँ, तो ये इस तब इस council है, वो same idea, जैसे कि मैंने फर्स में मैंने क्या grouping की A union B और मैंने इसकी right में सब्सक्राइब क्या grouping कर दी B union C तो हमारा answer जब है वो same आएगा, patient पो बोगो और इसकी grouping जो है वो change कर दी है इसी तरह से ये है associative law associative law for for union ये हमारा answer union के लिए और अगर मैं same procedure जब है A intersection B A और B का group बनातिया intersection C और मैंने इसकी left left side में grouping होगे और मैंने जब राइट side में इस groups की group होगे तो मेरा answer में तर्पी है same आएगा तो मैं इसको क्या पैदूँगी associative law for intersection ठीक है hopefully आप होगे associative law के होगे associative law होता है three sets पर depend करता है इसमें उसकी grouping change हो जाती है अगर हम उसकी grouping change करते हैं तब भी हमारे answer में कोई difference नहीं पढ़ना हमें ज़े straight moves करता है के left hand side चाहे right hand side चाहे this is clear okay तो अटो आपक दोश्यों ग्सक्ते है की हमें इसकांइ खेंड ग्सक्ते है को ग्स्स्थन बट्रें प्रोप़ प्रोड़ को बाद साद कर दो जो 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 हुआ है 12 if A equals 2 3 6 9 12 15 and B equals 2 4 12 16 and 20 and C equals 2 5 10 15 20 then 2 associated property property for union legend area of 7 we can say we have A, B and C values and we have said that you have union associated property for union मैं इसको solve को इपे दिखा रहा है कि क्या property वापई में चीज के लाइबार ही आए या रही आए So first of all, solution जो है हमारा पहरी इसकी property लिखे है है हम A, union B, union C first you do A, union B, union C left hand side, first of all take left hand side, it's A, union B, union C हम सबसे पहरे क्या पहरेकि left hand side, which A, union B है हमने इसकी value, हमने इसको पहरे solve करना है A, union B, equal to, put the value of A, then put the value of B A क्या है, 3, 6, 9, 12, it's a multiple of 3 U, and B क्या है, 4, 8, 12, 16, and 20 हमने इसका answer लिखे है, अब union क्या होता है union में क्या करते हैं हम सारा जो है, इकठा करते हैं तो हमने इसको, A, union B, equal to, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 15, 16, and 20 यह हमारा पास आगया, A, union B, अभी हमारा पास A grouping आई है left hand side में union B की, अब हमने क्या करता है, जो हमारा पास answer आया है A, union B का, उस answer में हमने union C प्रटते हैं, हमारा answer है अब हमने सारे solve करते हैं, A, union B, union C A, union B क्या है, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 15, 16, and 20 है अब हमने क्या करना है, यह वारा, union B है, union C की वैली कुट करते हैं, C क्या है, 5, 10, 15, and 20 5, 10, 15, and 20 5, 10, 15, and 20, okay आपने क्या क्या है, इसका यह रिए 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 आपने क्या यह रिए, यह रिए, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 15, 16 C and 20 यह मारे का स्वाव किया A union B union C यह मारे का साथी left hand side अब अगर मैं रोड़ आप करें कि मैं इसको रिमूव करूगी और भी राइप हैंड साथी इसको रोड़ आप करेंगी जल्दी साथ इसको रोड़ आप फिरें फिरें पॉप इसके अरे शाबाश राइप शाबाश राइट आप अपर डेक एंडेक करेंगे पॉववड़ लूप पाश पॉवड़ आप्यूब आपको रॉववड़ पॉवड़ आपको रॉवड़ यवड़को रॉवड़ पॉवड़ री अवड़। कि यह चलिए प्लाव स्वाइब लेटेंट साइट जो है वो हमारी स्वाइब होती है अब हमें क्या करना है राइट है तो सौल्स करना है लेट हैं और राइट है जा चेंजिक है उसकी पहले एए यूनियन भी का ग्रूप था अब भी यूनियन सी का ग्रूप है अब होती हमारा जो आंसर है वो सेमाय और हम वेरिफाय कर सके के अस्वाइब यूनियन इस ट्रूप थूप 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 राइट हैंड साइट राइट हैंड साइट ए यूनियन भी यूनियन सी अब इसमें भी हमार करेंगे सबसे पहले बी यूनियन सी देगे B union C यह find out करेंगे B क्या रहा है high pass 4, 8, 12, 16, 20 Union C क्या रहा है high pass 5, 10, 15 and 20 आंसर इसका क्या रहा B union C का Union में क्या कट्थे हैं कट्थे बरके रिखे दे हैं 4, 5, 8, 10, 12, 15 के वाला 16 and 20 यो गया अब हमें क्या find out करेंगे A A union B union C अब हमें यह find out करें B union C का जो ग्रूप है वो हमने find out करेंगे अब हमें उसके answer में A union आपकर करेंगे A की value क्या है 3, 6, 9, 12 and 15 and B union C की value क्या है 4, 5, 8, 10, 12, 15, 16 and 20 अब हमें इसका answer जो है यहां राइट करें उपर गाल में देजनी करेंगे क्योंके हमारा answer जो है क्योंके मैंच यहीं सोबर आपकर करेंगे तो अब हमें क्या करेंगे अब हमें इसका जो है A union B union C अब हमें इसका जो है क्या आइगा 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 15, 16 and 20 15, 16 and 20 यह हमारा final answer आपके अगर अब हमारा manage करें A union B into union C and A union into B union C अब हमारा answer 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 12, 12, 15, 16, 16, 16, 20, 30 So prove that hands proved left hand side equals to right hand side Okay यह हमारा answer था अगर हमारा answer जो है वो सेम आजाए तो automatically जो है हमारा question जो है वो बिल्कुल ठीक है Okay जी आप इसको जल्दी से solve करें इसके बार हम नीचे के कि उन्हेंने multiple choice question दी है हम जो कर लेते है 5 आप जदी जदी से करें हमारा थे करें अ मैं अमने जो तब्र कर स्काइब के और को फ्रस्टेरियस बल में तो चौक सीच पनागी भाइब आ है है एक साइड पर लेट हेंड साइड लिखना है, एक साइड पर राइट हेंड साइड लिखना है, आपने इस question को solve करना है, कि इस दोनों की जो steps हैं, वो साथ साथ सामे सामें हैं, ठीक है? ओके. Next time, नमारा multiple choice question. गुड़ोगी सामें है कि आपने हैं, एक सामें की जोजी जोडूसरा है, सहीं पर दिदे हैं टो कभी सिर्फ इंगे सिंख रुपत Nahon ये सों हंन वैक जो हैं सो 1 वार्ट को मानव पहस कि क्या है वार आइवाıllते हैं जो कैसे किरते हैं आइमिसिरी इन प्डति है जो मैं मैं झूपते हैं value of B 100 okay अब minus में था है कि वह बहुआ हम लिखने हैं कि first to accept में वह लेकि इसमें आप तो हो क्या है यह और इवर में पढ़ना है तो सारे और पर पर सा 1,3,5,7,9,12,11,13,15 199 देख्या इस साल से हमारा हो आएगा A A is the royal option of question number 1 multiple choice question okay what does the rectangular region in a van diagram represent अब हम एक diagram नाते हैं तोसके यह rectangular यह हमारा किसको represent करता है यह represent करता है U for universal set universal A is the correct option okay third one एगा which of these represent the commutative property of union offset commutative property A is the right answer A union B and equals to B union A union offset उन्होंने हमें union procommodative property कहा है अगर हमें उन्होंने procommodative property कहा होता तो हमारे पास B पी जो है अगा प्रॉपर्टी बनती है U minus A U minus A इसका right answer है तो हमारा answer हो गया होफ़ली आपनों को unit number one जो है complete हो गया है आज हमारा हो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा तो इंशाला हम next video में next chapter स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए take care of yourself Allah Hafiz